हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि घर में अगर चूहे हो गए हैं तो बिना मारे इनको कैसे भगाए, क्योंकि अगर घर में इनको मारने के लिए दवाई डालते हैं बहुत ज़्यादा खतरा बढ़ जाता है, कहीं बच्चे हाथ ना लगा दे दवाई को, बहुत खतरनाक होती है। और दूसरी चीज़ है कोने कोने में जाके ये मर जाते हैं, बाद में जब बदबू आती है तभी इनको ढूंढ ढूंढ के साफ सफाई के लिए हमें लगना पड़ता है, तो बहुत सारी परेशानी आती है। अगर घर में चूहे हो तो बहुत सारा हमारा सामान खराब कर देते हैं, बैड स्मेल आने लगती है। तो इनको घरेलू तरीके से भगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वो भी बिना मारे। बहुत ही आसान और यूजफुल तरीका है, ज़रूर ट्राई कीजिए और वीडियो को एंड तक देखिए, क्योंकि एक भी स्टेप मिस हो गई तो हो सकता है आपको अच्छा रिजल्ट ना मिले, क्योंकि सारी ज़रूरी चीज़ें हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिए, पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। तो यहाँ पे हमें जो चाहिए वो है पहली चीज़ मैदा। बिल्कुल हमें दो चम्मच मैदा चाहिए। मैदे के अलावा यहाँ पे आप चाहो तो गेहूं का आटा ले सकते हो, पर मैदा लीजिए तो बहुत ज़्यादा ये अच्छा असर करेगा। यहाँ पे देखिए बस दो चम्मच हमें लेना है। आपके घर में ज़्यादा चूहे हैं तो उसके अकॉर्डिंग इसे आप कम ज़्यादा कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे हमें डालना है कोई भी मीठा बिस्किट या फिर कोई भी मीठी चीज़ बोल सकते हो, जैसे कि चीनी, गुड़ भी डाल सकते हो। मीठी चीज़ों की बहुत जो स्मेल होती है ना, वो जल्दी से दूर से भी कहीं पे चूहा हो या फिर कोई भी जीव जंतु हो, जल्दी से जल्दी वो सूंघ लेते हैं और खाने के लिए इनके पास ज़रूर आते हैं। तो हमें ये टेक्निक ज़रूर यूज़ करनी है, क्योंकि जो हम बना रहे हैं अगर चूहे खाएंगे नहीं तो इसका असर कैसे होगा। तो यहाँ पे देखिए दो बिस्किट मैंने यहाँ पे अच्छे से थोड़े बारीक करके इसमें डाल दिए हैं। और उसके बाद इसमें हमें डालना है प्याज। अक्सर आपने देखा होगा जो डलिया रखी होती है जहाँ पे कि प्याज आलू रखे होते हैं, वहाँ पे रात के टाइम चूहा आके उनको कुतरने लगता है, मतलब प्याज भी खाता है और आलू भी खाता है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, उसी का फायदा लेना है। इसमें हम प्याज को कद्दूकस करके डाल रहे हैं, जिससे कि इसमें एक स्मेल बनी रहेगी, दूर से भी चूहा इसे सूंघ लेगा। क्योंकि देखिए कई बार ऐसा होता है हम कुछ भी दवाई डालते या फिर इस तरीके की रेमेडी करते हैं पर चूहा इसको खाता ही नहीं है, तो इसका फायदा बिल्कुल नहीं होने वाला है। तो जितना हो सके इसमें हम ऐसी कुछ चीज़ें ऐड कर रहे हैं जिससे कि इसमें एक तेज़ खाने पीने वाली स्मेल रहे, जिससे कि अट्रैक्ट होकर चूहे इसको जल्दी से जल्दी खाए। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो केमिकल वाली दवाई होती है ना, उसमें भी खाने पीने की चीज़ें डाल के ही उसे रखना पड़ता है, तभी चूहे खाते हैं। ये तो घरेलू तरीका है, तो ज़रूर ये कीजिए। तो इस तरीके से मैंने आधा प्याज लिया था और उसे कद्दूकस करके इसमें डाल दिया है। अब हमें क्या करना है, देखिए इसे अच्छे से मिक्स करना है। और एक बात, इसमें हम जो दो तीन चीज़ें ऐड कर रहे हैं जो कि सुपर इफेक्ट इसमें करेगी और जो आप देखते रह जाओगे, आपके घर में दो तीन दिन बाद एक भी चूहा नहीं दिखेगा।
ऐसा ये नुस्खा है। तो यहाँ पे देखिए, इसमें हम डाल रहे हैं एक चम्मच वॉशिंग पाउडर। एक बड़ा चम्मच वॉशिंग पाउडर डालना है। अगर आपके पास वॉशिंग पाउडर नहीं है, आप नहीं डालना चाहते तो आप यहाँ पे कपड़े का साबुन जो है ना, उसे कद्दूकस ग्रेट करके भी डाल सकते हो। बहुत ही बढ़िया असर करेगा। यहाँ पे आप नहाने वाला साबुन इसमें बिल्कुल ना डालें, क्योंकि अक्सर आपने देखा होगा जिसके घर चूहे होते हैं, नहाने वाला साबुन तक वो खा जाते हैं, क्योंकि ज्यादा उसमें केमिकल नहीं होता है। पर जो कपड़े का साबुन होता है या फिर वॉशिंग पाउडर, उसमें बहुत सारे ऐसे केमिकल मिले होते हैं जो कि हमारे सेहत के लिए अच्छे नहीं होते हैं, या फिर कोई भी जीवित जीव हो उसके लिए वो अच्छा नहीं रहेगा। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे वॉशिंग पाउडर डाला है और ज़्यादा डाला है जिससे कि बढ़िया असर हो। अगर और क्वांटिटी में ज़्यादा आप ये मैदा लेते हो ना, तो ज़्यादा वॉशिंग पाउडर भी लीजिए, तभी ये असर करेगा। और इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है और बिल्कुल हम ना इसका आटा गूंदेंगे, पर बस आटा गूंदने से काम नहीं बनेगा, इसे हम और एक तरीके से यूज करेंगे जिससे कि हमारे दो फायदे होंगे। और हाँ, अगर आप घर में सफाई का ध्यान नहीं रखोगे तो आपके घर में फिर से चूहे हो सकते हैं, इसीलिए हमें सफाई का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। अगर आप रात में कचरा किचन में छोड़ देते हो तो आपके घर में ज़रूर इस तरीके के कीड़े मकोड़े होंगे, क्योंकि इस तरीके की जो कचरे पे खाने पीने की चीज़ें होती है, ढूंढते हुए चूहे उनके पास जरूर आते हैं। तो हमें रात के टाइम कचरा बिल्कुल घर से बाहर रखना है, मतलब फेंक देना है। और दूसरी चीज़ है कि अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा चूहे हैं तो उनके बच्चे भी ज़रूर होंगे, तो हमें पहले घर की भी सफाई करनी है जिससे कि सारे जो बच्चे हैं उनके वो भी निकल जाए और उनकी और तादाद ना बढ़े। तो यहाँ पे आपको इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखना है जिससे कि आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। कोई भी नुस्खा आप यूज़ कर रहे हो और ये छोटी-छोटी बातें जो है उसे ध्यान में नहीं रख रहे हो तो ये बिल्कुल भी काम नहीं करने वाला है। तो ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। हमारे घर में ये जो अनचाहे मेहमान होते हैं, चिपकली, चूहे या फिर cockroach, इनसे बहुत ज़्यादा परेशानी हमें होती है, क्योंकि देखिए बहुत सारी बीमारियां भी इनसे फैल सकती है। चूहा तो एक ऐसी चीज़ है जो कि भयानक एक बीमारी लेके आता है, और दूसरी चीज़ ऐसी है कि हमारे जो इतने महंगी महंगी घर की चीज़ें होती है, कपड़े होते हैं, इनको भी ये ख़राब करते जाता है। पैसों का नुकसान है ही, साथ ही में हमारा जो रात में हम जब सोते हैं तो रात में ये इतनी कुड़कुड़ सी आवाज़ करने लगते हैं कि पूरी नींद भी नहीं हो पाती है, मतलब बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। जहाँ भी ये रहते हैं बहुत गंदी बदबू आने लगती है। तो बिल्कुल इनको घर से भगाना तो ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो आटा मैंने गूंदा है बिल्कुल ज़्यादा पतला ना गाढ़ा किया है, और इस तरीके से हमें इसके छोटे-छोटे गोले बनाने हैं। और देखिए चार पांच ही मैं इसके गोले बनाऊंगी, बाकी का जो आटा है उसे हमें अलग तरीके से यूज़ करना है, जिससे कि मैंने कहा दो हमारे फायदे होने वाले हैं। अगर आपके घर में चूहों के बिल है या फिर घर के बाहर गार्डन में कहीं पे चूहों के बिल बने हुए हैं तो उसमें से भी अगर आपको चूहा बाहर निकाल के घर से बिल्कुल दूर उनको भगाना है तो वो भी आपका काम बन जाएगा और घर के अंदर अगर चूहे हैं तो वो भी आपके भाग जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए ये जो आटा है इसके अंदर मैंने डाला है थोड़ा सा पानी और इसे बिल्कुल हमें पतला करना है, एक लिक्विड बनाना है और थोड़ा सा इसमें हम पानी डालेंगे और ये जो आटा है ना अंदर का सारा का सारा हम उसमें मिक्स करेंगे। ये जो पतला लिक्विड है इसे हमें यूज़ करना है दो से तीन जो चूहे के बिल है ना उसके लिए ये काफ़ी है। तो अगर आपके घर में चूहे के बिल है तो ये लिक्विड उनके बिल में सीधे आप डाल दीजिए और आप देखोगे एक दो घंटे बाद वहां से जो चूहे हैं ना ऐसे भागेंगे कि दोबारा कभी भी नहीं आएंगे, क्योंकि इसमें जो हमने चीज़ें मिलाई है वॉशिंग पाउडर और बाकी की सारी चीज़ें उनके लिए बहुत ही ज़्यादा पेनफुल हो सकती है। हाँ, पर ये बिल्कुल भी चूहे जो है ना इससे मरेंगे नहीं, पर हमारे घर से भाग ज़रूर जाएंगे। तो ये तो हमें सीधा उनके बिल के अंदर डालना है और अगर घर में उनके बिल नहीं दिख रहे हैं तो आप क्या कर सकते हो, जो आटे की गोलियां है उसे बना लीजिए और उसे आपके घर में सभी कोने कोने में रख दीजिए। जहां सामान रखा हुआ है वहां पे तो इसे जरूर रखिए, क्योंकि वहां पे इनकी छिपने की जगह होती है। कोने कोने में, जैसे दीवारों के सटीक कोने में रखना है, जहां पे भी वो आते जाते हैं वहां पे इसे जरूर रखिए। बहुत ही बढ़िया आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। जरूर ट्राई कीजिए और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। बिल्कुल ये घरेलू तरीका है तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, होगा तो आपको इससे फायदा ही होगा।